नमस्कार, INBCN NEWS के दिन विशेष कार्यक्रम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। भारत में जिस तरह क्रिकेट का बोलबाला है, उसी तरह दुनिया भर में खेल की दुनिया में फुटबॉल की तूतू बोलती है। फुटबॉल खेल दुनिया का सबसे पसंदीदा खेल है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस खेल की शुरुआत भी क्रिकेट के मैदान से ही हुई थी? फुटबॉल का पहला जो इंटरनेशनल मैच खेला गया था वो क्रिकेट के मैदान पर ही खेला गया था। क्या आपको पता है कि आज ही के दिन यानी 30 नवंबर 1872 के दिन ही पहला इंटरनेशनल फुटबॉल मैच खेला गया था, जो स्कॉटलैंड और इंग्लैंड के बीच खेला गया था।
दरअसल 30 नवंबर 1872 का वो दिन था जब पहली बार फुटबॉल का कोई अंतर्राष्ट्रीय मैच खेला गया। हालांकि क्रिकेट का जन्म इससे करीब तीन दशक पहले 1844 में हो चुका था। फुटबॉल का पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच क्रिकेट के हरे भरे मैदान पर खेला गया, लेकिन आज क्रिकेट का नहीं बल्कि दुनिया भर में फुटबॉल का बोलबाला है। विदेशी खिलाड़ी क्रिकेटर कम फुटबॉलर ज्यादा बनना चाहते हैं। हालांकि भारत में आज भी फुटबॉल की जगह बच्चे क्रिकेट को तरजीह देते हैं, क्योंकि भारत में फुटबॉल के खेल में उतनी शोहरत और दौलत नहीं है जितनी की क्रिकेट में है। आज से ठीक एक सौ उनपचास साल पहले स्कॉटलैंड के हैमिल्टन में West of Scotland cricket club के ग्राउंड पर पहला अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच खेला गया, जो मेजबान स्कॉटलैंड और इंग्लैंड के बीच खेला गया। वैश्विक स्तर पर स्कॉटलैंड बनाम इंग्लैंड फुटबॉल मैच सबसे पुराना अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच है। आज इस ऐतिहासिक लम्हे में एक सौ उनपचास साल हो गए हैं। इससे पहले 1870 के बाद 1872 तक इन देशों के बीच पांच अनाधिकारिक अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच खेले जा चुके थे, जिससे कोई भी मुकाबला स्कॉटलैंड की टीम नहीं जीत पाई थी। हैरान करने वाली बात ये भी है कि पहले अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच में ज्यादातर खिलाड़ी लंदन क्षेत्र के थे। इसी में से स्कॉटिश टीम बनी जो पहले इंटरनेशनल फुटबॉल मैच का हिस्सा बनी। ग्लासगो और एडिनबर्ग के अखबारों में फुटबॉल एसोसिएशन यानी एफए के महासचिव चार्ल्स एलकॉक ने सार्वजनिक पत्र लिखकर सभी को चुनौती दी थी कि वे 11 इंग्लिश खिलाड़ियों को फुटबॉल मैच खेले। इसके बाद ही स्कॉटलैंड की टीम बनी, जिसमें ज्यादातर खिलाड़ी भी अंग्रेजी ही थे। इसके बाद जो हुआ वो फुटबॉल के खेल का इतिहास है।
भारत माँ के सच्चे सपूत, जिन्होंने सिर्फ राष्ट्र कल्याण, स्वदेशी संस्कृति और आयुर्वेदिक चिकित्सा शैली को अधिक महत्व दिया, वो कोई और नहीं राजीव दीक्षित थे, जिन्होंने अपने व्याख्यानों से पूरे देश में स्वदेशी आंदोलन की अलख जगाई थी। वे भारत में कार्यरत विदेशी कंपनियों के पुरजोर विरोधक थे। आज ही के दिन 2010 में उनकी मृत्यु हुई थी।
राजीव दीक्षित का जन्म 30 नवंबर उन्नीस को उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ जिले के नाहगांव में हुआ था। राजीव दीक्षित का परिवार भारत स्वतंत्रता संग्राम में सक्रिय था। इनके पिताजी का नाम राधेश्याम दीक्षित है। वे एक पुल और सुरंग ऑफिसर थे। इनके माताजी का नाम मिथिलेश कुमारी दीक्षित है। राजीव दीक्षित के परिवार में उनके छोटे भाई प्रदीप दीक्षित और बहन लता शर्मा है। राजीव ब्रह्मचारी थे, उन्होंने कभी शादी नहीं की। राजीव दीक्षित ने अपनी प्राथमिक शिक्षा अपने गांव से पूरी की थी। उसके बाद पीडी जैन इंटर कॉलेज से उन्होंने बारहवीं कक्षा तक की शिक्षा प्राप्त की। वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में बिहार के केकेएम कॉलेज से इलेक्ट्रॉनिक्स और संचार में बीटेक की डिग्री हासिल की। इसके बाद राजीव दीक्षित ने आईआईटी खड़गपुर से एमटेक की डिग्री प्राप्त की। वर्ष 1999 में राजीव दीक्षित की मुलाकात योग गुरु स्वामी रामदेव से हुई। उस समय बाबा रामदेव पूरे देश में योग को फैलाने का कार्य कर रहे थे। दस वर्ष बाद 2009 में दोनों ने मिलकर भारत स्वाभिमान स्थापना की। राजीव को भारत स्वाभिमान का राष्ट्रीय महासचिव बनाया गया। एक अप्रैल 2009 को भारत स्वाभिमान का उद्घाटन हुआ था, जिसका प्रसारण पूरे देश में आस्था टीवी चैनल के माध्यम से हुआ, जिसके कारण राजीव दीक्षित की लोकप्रियता में बढ़ोतरी हुई। देश के करोड़ों लोग उनके व्याख्यान सुनने लगे। राजीव के भाषण बहुत ही सरल भाषा में होते थे। उन्होंने अंग्रेजी शिक्षा पद्धति, देश के संविधान और कानून प्रणाली जैसे कई मुद्दों पर भाषण दिए।
BCN news के DIN VISHESH कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। ऐसे अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।